दोस्तों एक पर फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे स्टेडी चैनल राजिन सर्मा टिप्स में आज मैं आपके लिए लिकर आया हूं पांच मिनट की डिक्टेशन जिसमें कुल 400 सब्देयों जिसकी स्पीड है 80 सब्द प्रत्मिनट तो कुछी छड़ो में मैं आपके लिए एक डिक्टेशन बोलूँगा रड़ी महोद है मैं आपको बताऊंगा कि खेती में सुधार के बारे में हमारे कुछ लोगों का क्या विचार है हमने बिभिन द्रश्टिकोणों से अलग-अलग विचार किया है विशेश रूप से सबसे उंची सीमा बांधने तथा सहकार के प्रश्ण पर किन्तु हम अनुभव करने लग गए हैं कि दोनों का आपस में गहरा संबंद है अगर हमारे देश में बड़े बड़े फार्म होते तो यह कल्पना की जा सकती है भले ही आप इससे सहमत ना हो कि उनका कार्य संचालन दक्षता से होता और उत्पादन भी बहुत बड़ सकता और साथी साथ आदनिक तोर तरीकों का विस्तार हो सकता भारत की मूल समस्या यह है कि यहां जोत की भूमी छोटी है और टुकडों में बटी है साथारण तोर पर में कहूं की यह एक दो या तीन एकड में इतनी छोटी जोत की भूमियों से हमारे किसान केवन अपना काम भर चला सकते हैं लेकिन आधनेक तोर तरीकों को अपनाने में बहुत कम प्रगती करेंगे अब सबसे उंची सीमा बांध देने से ऐसा भी हो सकता है कि कुछ एक जो बड़े फार्म हैं उनमें काट छाट हो जो की प्रयोजन भी है अगर आप चाहते हैं कि प्रगती हो और आधनिक तोर तरीकों का प्रचलन हो तब तो ये जो अनगिनत छोटे छोटे फार्म हैं इनको सहकारी धंग से चलाना है जिससे कि वे आधनिक उपायों का लाव उठा सकें सहकारी धंग से कार्य करने से मेरा मतलब है बिविद रूप से सहयोग देना हम सोचते हैं कि पहला कदम सहकार होना चाहिए और रिण के अलावा अन्य कई प्रकार से भी साहता की जा सकती है जैसे वस्तूओं को खरीदना और बीचना बीज खाद तथा इसी प्रकार की वस्तूओं को देलाना दूसरा कदम है धीरे धीरे बीच वाले आदमी को हटा देना फिर दूसरी इस्तिती आती है जिसको मिल जुल कर खेती करना कहते हैं यद्यपी उसमें भूमी पर अधिकार बना रहता है इस प्रकार का हमारा द्रश्टिकोंड है जिससे अधिक से अधिक सीमा की समस्या को सहकारों से अधिक से अधिक जोड़ा जा सके नहीं तो उत्पादन गिर जाने का भय है यह एक जटल समस्या है जिस पर मनन हो रहा है सहकार से मेरा मतलब एक गाउं के सहकार से है और जादा से जादा दो तीन गाउं का सहकार भी हो सकता है यदि वे निकट से सम्मंदित हैं लेकिन हमारी सरकार इनकी भरपूर सहायता करेगी तथा भविस्च में इस प्रकार की सहायता करते रहना चाहिए जिससे हमारे देश का किसान सुखी और खुशहाल रहे तथा राष्ट्र उन्नती के सिखर पर आगे बढ़ता रहे फुल स्टॉप दोस्तों यह थी हमारी पांस मेट की इक्टेशन उम्मीद है दोस्तों आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा इसी प्रकार से मैं आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो ले कर आता रहूँगा तब तक के लिए जैहन दोस्तों